So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे WhatsApp बिजनेस में आप नया नंबर कैसे सेव करेंगे। ओके, अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो देखिए, आपको नया नंबर सेव करना हो तो पहला तरीका तो ये रहता है कि हमारा फ़ोन का जो डायलर रहता है, आप डायलर में जो नंबर सेव करते हैं, ठीक है, जैसे कि मैं आपने डायलर ओपन किया, ठीक है, हम इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे जो नंबर को सेव करेंगे, ठीक है, जो भी नंबर आप लोग यहाँ पे सेव करेंगे, आपका अगर वो नंबर WhatsApp वाला होगा तो आपका वो WhatsApp बिजनेस में भी शो होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, आप अपना WhatsApp बिजनेस को ओपन करेंगे, देन आप क्लिक करेंगे चैट के ऊपर, चैट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको न्यू कॉन्टैक्ट मिलेगा, सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट नाम, लास्ट नेम, कंपनी ये डालना हो तो डाल सकते हैं। फिर आपको सिंपल अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे डायल करना होगा, देन आपको सेव पे क्लिक करना है तो आपका यहाँ पे कॉन्टैक्ट सेव हो जाएगा, ठीक है। तो ये तरीका है जिससे आप WhatsApp बिजनेस में अपना नंबर सेव कर सकते हैं। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.